जहीं दोस्तो वेलकम बैक माई यूट्यूब चनल तो आज हम लोग बात कर लें अगर आप ट्रेक्टर को EMI या तो लॉन पे लेना चाते तो इस वीडियो में देखने वाले हैं कितना डाउन पेमेंट करने के बाद आपको कितना लॉन या तो EMI पेमेंट करना पड़ेगा हम लोग 5-7 साल दोनों का देखने वाले हैं और आपको दादे ये ट्रेक्टर की बात करें तो इस ट्रेक्टर का काफी सांदार ट्रेक्टर है और ये महंदरा का बहतरी ट्रेक्टर है और ये ट्रेक्टर जो है काफी अच्छे फीचर से भी देता आपको और इसकी इंजन कैप चीटी भी है तो सारी जानकारी देंगे इस वीडियो में चले वीडियो को शुरू करते हैं आगे बढ़ने से पहले वी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब वीडियो को लाइक निक्यों तक कर दिजेगा तो आज के हमारे लिस्ट में जो ट्रैक्टर रहने वाला है वो महंदर इसका जो रहता है 3156 का इंजन और 57 HP होरस पाउर कर रहता है और इसमें जो नमर वप आपको सिलेंडर देखने को मिल जाएगे चार इसमें नमर वप सिलेंडर आपको देखने को मिल जाएगे और यहाँ पर गेर की बात कर लें दोस्तो 15 और 3 15 आपको forward गेर मिल जाते हैं 3 आपको रिजब गेर मिल जाएंगे और बात करें फ्यूल कैपसेटी जो इसका इंजन है 65-65 केजी तक आप इसमें फ्यूल डला सकते हैं अब चलिए बात करें दोस्तों इसका ओन डॉट प्राइस कितना रहने वाला है एक शोरूम प्राइस कितना रहने वाला है सबसे पहले ब यहां पर चलिए हम दोग देख लेते हैं कि कितना डाउन पयमेंट करने पर आपको कितना ऑमाई पयमेंट करना पड़ेगा इसमें दोस्तों हम लोग 5 साल 7 साल दोनों देखने वाले तो सबसे पहले आप देख सकते हो जो आपका डाउन पेमेंट रहने वाला है दो लाग रुपिया अगर आप डाउन पेमेंट करते हो तो आपका जो बैंक इंटरेस्ट रहता है 9% आपका रहेगा और टोटल जो लोन अमाउंट आप पे रहेगा 7,30,000 रुपिया तो यहाँ प आपको कितना अमाई पेमेंट करना पड़ेगा तो यहाँ पर आप 3,000,000 रुपिया आपका रहने वाला है अगर आप 60 मैने 5 साल के लिए AMI payment करोगे तो 13,078 रुपिया आपको AMI payment करना पड़ेगा 5 साल तक इसी में हम लोग 7 साल की देखे तो 7 साल में आपको 10,136 रुपिया AMI payment करना पड़ेगा 84 महने तक आप देख सकते हो और लास्ट में हम लोग discuss भी करेंगे आपको कितना interest भरना पड़ रहा है 5 साल में कितना interest भरना पड़ा है और 7 साल में कितना interest भरना पड़ेगा चलिए अब देखते हैं दोस्तो down payment एक बार फिर से हम लोग बढ़ा देते हैं यह मैंने 3 दे रखा है आपको जैसा अच्छा लगे देख सकते हो डाउन पेमेंट अब आपका जो साड़े 3 लाक रुपिया होने वाला है और टोटल लॉन एमाउंट आपका सेम 5 लाक 80 जार रुपिया टोटल लॉन एमाउंट रह जाएगा और rate of interest की बात करें तो आपको बता दिया 9% आपका rate of interest रहने वाला है कम नहीं मिलेगा आपको जादा ही जाता है लेकिन कम नहीं जाता है ध्यान रखेगा और 60 मेने की बात करें तो 12,040 रुपिया आपको 5 साल तक 60 मेने तक EMI पेमेंट करना पड़ेगा और 84 महिना में आप देख सकते हो 7 साल यानी 9,332 रुपिया EMI पेमेंट करना पड़ेगा तो यहाँ पे 5 साल और 7 साल का दोनों देख लिया चलिए आप जानते दोस्तों यहाँ पे 5 लाग जो 80,000 रुपिया लॉन एमाउंट रहता है इस पे आपको जो है बैंक की कितना इंटरस्ट लेती है मैंने एक ही रखा है लाश्ट वाला उप्सन देख सकते हो 60 मैने के लिए जो आपका इंटरस्ट लगने वाला 1,42,391 रुपिया आपका बैंक इंटरस्ट लेती है इसी में 7 साल का भी आप नीचे देख सकते हो 7 साल में लगवा 2,00,000 रुपिया सम्थिंग लग रहा है तो आप देखो कितना जितना कम महने का लगवे उतना ही आपको इंटरस्ट कम देना पड़ेगा आपकी मर्जी है आप जितना चाहो ले सकते हो और गाड़ी बहतरीन है कापी अच्छा भीक्री और इसमें बहुत सारे आप बिजनेस भी कर सकते हो और इससे बिजनेस करके वो अच्छी कासे इंकम भी आपकी हो जाएगी लगव मैने के तो लाख रुपिया आप कमा सकते हो और बहतरीन करते हो तो अगर आपका कोई कोश्चन भी हो तो इंस्टाग्राम पर जाके पूछ सकते हो आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्च में जैहिन जै भारत थैंक्यू थैंक्स वर वाजिंग